आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मेरा नाम है सिद्धान तक नहीं होत रही, Study Glows पर आपका बहुत दोस्वागत है, आज हम बात करेंगे सब्मरीन की जो डूब गई है, The Hindu का ये आर्टिकल है, कल ये खबर छपी थी, और मैंने सोचा अभी थोड़ा इसको रुक के बनाता हूँ, मैंने इस पर वीडियो नहीं बनाया, थोड़ा सा रुक के मैंने बनाया, कि चीज़े clear हो जानी चाहिए, तब मैं ये वीडियो बनाओगा, तो अब चीज़े लगबग-लगबग clear ही हो गई है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो जिन्होंने सब्सक्राइब किया थांक यू सो वरी मच जिन्होंने नहीं किया यार कर दो 50-60% लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं ऐसा मत करो बेल आइकन दबाओ सब्सक्राइब का बटन क्लिक करो notification आपको सबसे पहले मिलेगी Insta पे मुझे follow करो हमने recruitment निकाल दिया है आपने आई होब वो वीडियो देखी होगी जरूर हमसे जुड़िये Telegram पे मुझे follow करो और अब ऐसा है कि मैं बोलो Sorry, खबरी app पे आ गया हूँ खबरी app पे आ गया हूँ तो उसका भी link मैं आपको description box में दे दे रहा हूँ तो जरूर उसे follow करिएगा हर चैनल तो follow करते हैं अब खबरी app पे क्यों है इसलिए क्योंकि वहाँ पे मैं short audios बनाता हूँ 3-4 minute के audios मतलब जैसे अब lecture तो कभी कभी एक एक गंटे के हो जाते है वहाँ पे कुछ मैं short stories डालता हूँ कुछ knowledge bites डालता हूँ तो आप जरूर follow करिए description में link दिया हुआ है तो जार देगो खबर ये है कि Indonesia की Indonesia के जो submarine थी वो missing थी और ये Wednesday से मिली नहीं रही है इसका नाम है KRI Nangala 402 देखिए अकसर होता क्या है जो middle income देश होते हैं या जो घरीब देश होते हैं जो low income countries होती है वो submarine तो बना नी सकती तो वो दूसरे देशों से खरीदती है submarine, ship हो गया ये सब हम दूसरे देशों से खरीदते हैं Indonesia ने भी Germany की KRI Nangala 402 को खरीदा था ठीक है और ये torpedo drill हो रही थी है अब दोस्तों इसमें हुआ क्या कि Wednesday को ये गायब हो गई बिल्कुल Germany से इसको खरीदा गया था और Wednesday को ये गायब हो गई तिरेपन लोग इसमें सवार थे आप देखी सकते हैं कि ये बाली से लगबग 200 किलोमेटर दूर ये dive-in किया और उसके बाद पता ही नहीं चला ये गई कहा search operation जो है वो launch किये गए थे भारत ने भी दोस्तों DSRV भेजाता ना Deep Submergence Ariskyo Vessel ये भी भेजाता कि Indonesia Navy की मदद करते हैं लेकिन दोस्तों कुछ हासिल नहीं हुआ अब कल ये पता चला है कि 53 crew members खतम हो गए हैं हाला कि अभी भी ये ship ये submarine आपको पते ये ना ये पानी के नीचे चलते है बहुत नीचे नहीं चलती है देखो जैसे जैसे आप पानी के नीचे जाते जाते हो प्रेशर बरता जाता है ठीक है प्रेशर बरता जाता है भाहिया आपने जिनके पास साइंस होगी उन्होंने ग्राविटी के बारे में चाप्टर नहीं ग्राविटेशन का तो बताते ना कि जब आप ऊपर जाओगे जैसे जैसे आप ऊपर जाते जाते हो प्रेशर बरता जाता है तो एक पॉइंट होता है जिसके नीचे submarine नहीं जाती है ठीक है सम्मरीन की भी अपनी एक लिमिट होती है कि इससे नीचे नहीं जाएगी इससे जदा प्रेचर वो जेल नहीं पाएगी अब दोस्तों अभी भी इसका मेन कॉस अनसर्टेन है लेकिन 90% एक कन्फॉर्म है आग लग गई और खेल खतम तुर्म हादी जाहन्तों ने बोला है कि यहां हमको ऑल स्लिक मिला है और टुकड़े मिले हैं नियर धी साइट जहां पे सम्मरीन आखरी बार देखी गई थी वहां पे हमको टेल जो है वो फैला हुआ मिला है और टुकडे मिले हैं इसका मतलब यही है कि लीकेज हुई और ब्लास्ट हुआ मिशन सबमरीन लॉंच किया गया था वेंस्डे से ही लगा तार इसकी खोज की जा रही है अमेरिका, सिंगापूर, जर्मनी हर कोई इसकी खोज कर रहा है इंडोलेशिया, भारत और अब दोस्तों यह सामने आया है अब आप देख सकते हैं कि नेवी चीफ युडो मार्गोनो ने बोला है कि अगर यह एक्स्प्लोजन है तो इट विल बी इन पीसेज भाई अगर ब्लास्ट हुआ है तो चीथड़े उधर उधर जाएंगे ना लेकिन क्रैक्स यहाँ पे कुछ पार्ट में हुआ जब यह नीचे गया 300 मीटर, 400 मीटर, 500 मीटर तब क्रैक्स प्रेशर बढ़ा और क्रैक्स एक्स्पोज होगा वैसे भी दोस्तों यह बहुत पुरानी सब्मरीन है 1978 में जर्मनी ने इसको बनाया तब इतनी पुरानी चीज़ हो को अलग इस बात में मरमत की जाती है लेकिन दोस्तों इतनी पुरानी चीज़ जादा टाइम तक चलती नहीं है और यहां पर यह भी बोल रहे है कि अगर कोई एक्स्प्लोजन होता तो सोनार साउंड वेज को यूज करता ना सोनार तो वो तो वहां तक तो आवाज पहुंचती तो अब यहां पर जो तिरेपन क्रियू थे देखिए ऑक्सीजन खाली 72 घंटे की बची थी और यहां पर ओफिशल्स ने यहीं बोला है कि देखिए वेंस्डे को यह हाथसा हुआ सेटेडे को यह बताया गया कि मतलब कल ही यह बताया गया कि आंग लग गए है क्योंकि टॉर्पीडो को को प्रोटेट करता था डिवाइस उसके पीसेस मिले हैं और जैसा कि मैंने बताया कि अभी नेवी ये मान रही थी, पहले कि ये बहुत नीचे चला गया, 600-700 मीटर नीचे चला गया, जो इसकी वजय बनी डूबने की, प्रेशर हद से जादा बढ़ गया, अब ऑफिशल्स का, अब कल ये बोलना है कि प्रेशर की वजय से ब्लास्ट ह हुआ, क्योंकि हमको पीसेज मिले हैं, जो डिवाइस टॉर्पीडो को प्रोटेक्ट करता था, उसके भी पीसेज मिले हैं, और ऑक्सीजन सप्लाई भी 53 क्रिव मेंबर की चली गई, that means 53 के 53 लोग मर गए, स्कैन जब हुआ, तो ये पता चला कि सम्मरीन जो है, वो 850 मीटर, 2788 फीट नीचे है, well beyond its survival limit, 500 मीटर से नीचे नहीं जा सकती, लेकिन ये 800 मीटर है, 800 मीटर चली गई, गया हो गया काम कतब, हला कि नेवी अभी भी बोल रही है, कि शायद जैसा कि ये नेवी चीफ यूडो मारगोनों को मारगोनों बता रहे हैं, कि ऐसा नहीं हुआ होगा, अभी भी देकि पूरी तरीके जम सर्टेन नहीं हो सकते, लेकिन अब 90% यहीं हुआ है, explosion हुआ, बहुत नीचे के explosion हुआ, pressure ठेल नहीं पाया, और submarine खतम, अभी कुछ भी certain नहीं है, important thing यह है, कि हम बिलकुल pray करना नहीं छोड़ेंगे, और हम तो अभी भी यह मान के चल रहे हैं, कि हर कोई जिन्दा होगा, तो यही चीज है, और Indonesia के जो प्रेशिनेंट है, Joko Widodo, उन्होंने सब कुछ इसमें लगा द भी uncertain है, बट खोज खबर चल रही है, और जैसा कि मैंने बता है कि यह डीजल सम्मरीन थी, जिसको जर्मनी ने बनाया था, 1981 से यह active है, अमेरिका बेवी ने भी अपना plane भेजा है, P8 Poseidon, री को ने सा प्लेन है यह इनका, और यह Saturday को आया, इसने भी research जो है, वो शुरू की, फिर बाकी 20 इंडोनेशन शिप लगे हुए लगातार, Australian वार्चिप, फिर इंडिया का DSRV, और उसके बाद सिंगापूर का, मलेशिया का, मतलब आप समझ लीजिए कि पूरी दुनिया इस समरीन को खोजने में लगी हुई है, और एक दो दिन में सब कुछ क्लियर हो और यहां पर यह भी एक बड़ा एक emotional statement आया है, कि मैं यही प्रार्थना करता हूँ, कि मेरे जो भाई है, वो सेफ रहे, यह प्रोफेशनल और उनको पता है, वो क्या कर रहे है, शिप जो है, वो maximum depth 300 मेटर, एक्सेंड करें तो 500 मेटर, इस से जाधा नहीं, और अगर इस से बीचे इस से नीचे गई है, तब तो बहुत मुश्किल है बचना, फिर यहां पर Frank Owen, जो Submarine Institute of Australia के researcher है, उन्होंने बोला, कि फ्लड की वज़े से भी यह शिप जो है, वो सिंक हो सकती है, हो सकता है, पानी बहुत जाधा हो गया हो, बायूंसी बहुत जाधा हो गई हो, इसल और जब यह Submarine मिलेगी, तभी दूद का दूद और पानी का पानी होगा, हमारी भी शुप कामना है, हम भी आप भी प्रार्तना करिए, कि जो crew members है, वो हम भी प्रार्तना ही कर सकते हैं, और मेरी भी यही प्रार्तना है, कि जो crew member हैं, वो सकुषल वापस आ जाए, यह lecture था दोस्तों देखेंगे, इस ख़बर पर हमारी नजर बनी हुई है, खुछ रहे पढ़ते रहे, इस सिद्धान तक नहीं होता ही सायनिंग होगा,